सफलता एक सुबह है, सफलता एक सुबह है जो मांगने पर नहीं बल्कि जागने पर मिलती है। जी हाँ दोस्तों, जो दिन रात जाग करके मेहनत कर करके आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं वह ही सफल होते हैं और सफलता उसी मेहनत का ही परिणाम होता है। मित्रों, किसी ने सच ही कहा है कि आपकी हैसियत का जिम्मेदार दुनिया का केवल एक व्यक्ति जिम्मेदार है और वह व्यक्ति जो है सिर्फ और सिर्फ आप हैं। आप अपनी हैसियत को चाहें तो एक पेपर बेचने वाले से लेकर के एपीजे अब्दुल कलाम या भारत के राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम बना सकते हैं। आप ना चाह करके कुछ भी नहीं कर पाएंगे। जब तक आपके अंदर चाहने की, कुछ कर गुजरने की उत्सुकता ना हो तब तक आप कुछ नहीं कर सकते हैं। तो हम लोग कुछ कर गुजरेंगे, ऐसा हमेशा हम लोगों के अंदर इच्छा रही है और आगे भी रहेगी और करते रहेंगे और आज भी कर रहे हैं। आइए दोस्तों, हम लोग आज स्टार्ट करते हैं आज अपना लेक्चर और यहाँ पर हम लोगों का जो टॉपिक है वो है लोकसभा। लोकसभा को हम लोग पढ़ेंगे और इस टॉपिक में हम लोग लोकसभा के संपूर्ण लेक्चर को देखेंगे। और यदि आपको वीडियो ये पसंद आए दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। लाइक करने से हम लोगों को मोटिवेशन मिलता है और अगर आपको ये पसंद आता है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें दूसरा वीडियो पाने के लिए। आइए चलते हैं आगे, हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का अपना लेक्चर। तो साथियों, पहली लाइन हम लोगों के सामने है कि लोकसभा के लिए चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा जो होती है वह कितनी वर्ष की होती है, तो वह 25 वर्ष की होती है। साथियों, चौरासीवें संविधान संशोधन द्वारा लोकसभा की कुल सीटों की संख्या 1971 की जनगणना के आधार पर कर दी गई है। ये तब तक बदली नहीं जाएगी जब तक एक वर्ष विशेष के बाद पहली जनगणना नहीं होती है, तो वह वर्ष विशेष जो है 1926 है। 1926 के बाद पहली जो जनगणना होगी उसी के बाद यह बदला जा सकता है। भारत के संविधान में निर्धारित किए गए लोकसभा में सदस्यों की संख्या जो अधिकतम हो सकती है वह है पाँच सौ बावन। अधिकतम यह हो सकती है साथियों, लेकिन है कितना, वो 550 है। पाँच सौ बावन कब हो सकती है? जब इस 550 में दो एंग्लो इंडियन का प्रतिनिधित्व ना हो तो पाँच सौ बावन हो सकती है, लेकिन वर्तमान में जो है सीटें वह 545 ही हैं। आगे देखिएगा साथियों, लोकसभा के सदस्यों की संख्या 525 से बढ़ा करके 545 जो किया गया वो कब किया गया? इकतीसवें संविधान संशोधन के द्वारा किया गया।
भारत के संविधान के अनुच्छेद बयासी के अनुसार लोकसभा की सीटों का राज्यों के मध्य आवंटन जो हुआ है वह किस जनगणना के आधार पर हुआ है? तो आपने ऊपर ही जाना कि उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के आधार पर हुआ है। आगे देखिएगा साथियों, लोकसभा में राज्यों को सीटें आवंटित होती हैं वो किस आधार पर आवंटित होती हैं? तो जनसंख्या के आधार पर। जैसे जिस स्टेट का जनसंख्या होगा उस स्टेट का प्रतिनिधित्व लोकसभा में ज़्यादा होगा। यूपी का जनसंख्या जो है वह सबसे अधिक है, तो इसलिए यूपी में कुल सीटें जो हैं वह अस्सी सीटें हैं। वहीं मिजोरम जैसे राज्यों में अगर आप चले जाएंगे तो वहाँ पर एक है, त्रिपुरा में दो हैं। तो जैसे जनसंख्या होगी वैसे उसका प्रतिनिधित्व होगा। सिक्किम में एक ही है। तो आइए नेक्स्ट देखते हैं, इन राज्यों की लोकसभा में अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण नहीं है। किस किस राज्य के लिए अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए आरक्षण नहीं है? तो वह है आंध्र प्रदेश, जम्मू कश्मीर, मेघालय। इन राज्यों में अनुसूचित जाति जनजाति सॉरी अनुसूचित जनजाति के लिए केवल है। लोकसभा में स्थान आरक्षित नहीं है। तो जनजातियों के लिए एसटी के लिए आरक्षण जो नहीं है वो है केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक। यदि किसी राज्य के लिए लोकसभा में स्थानों का आवंटन की संख्या बयालीस हो तो उस राज्य के लिए अनुसूचित जातियों के हेतु आरक्षित स्थानों की संख्या क्या होगी? तो यहाँ पर साथियों ये अनुसूचित जातियों के जो संख्या निर्धारित होती है उसके बारे में हम लोग प्रावधान देखते हैं कि अनुच्छेद तीन सौ तीस के दो में कहा गया क्या कि अधीन किसी राज्य या संघ राज्य क्षेत्र में अनुसूचित जातियों या अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित स्थानों की संख्या का अनुपात लोकसभा में उस राज्य या उस संघ राज्य को आवंटित स्थानों की कुल संख्या से वही होगा जो उस राज्य या संघ राज्य क्षेत्र के भाग की अनुसूचित जाति या जनजाति की जनसंख्या का अनुपात उस राज्य या संघ राज्य क्षेत्र के कुल जनसंख्या से है। साथियों, इसका कहने का मतलब केवल एक ही है कि मान लीजिए कि किसी राज्य को टोटल दस सीटें प्राप्त हुई और इस दस सीट में से मान लेते हैं कि बीस प्रतिशत वहाँ की पॉपुलेशन जो है वो एस सी एस टी की है और इसके अलावा अस्सी प्रतिशत अन्य है, तो वहाँ पर बीस प्रतिशत यानी कि दो सीटें वहाँ पर एस सी एस टी के लिए आरक्षित हो जाएगा और आठ सीटें अन्य के लिए होंगी। यानी कि जितना प्रतिनिधित्व होगा उतनी सीटें आरक्षित कर दी जाती हैं एस सी एस टी के लिए। आगे हम लोग देखते हैं, जैसे उदाहरण के रूप में यहाँ पे बताया गया है कि उन्नीस सौ छियानवे में पश्चिम बंगाल में तत्कालीन आंध्र प्रदेश में लोकसभा की सीटें जो थी बयालीस थी, जिसमें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीटें जो थी वह आठ थी पश्चिम बंगाल में, आठ के अलावा छः थी यहाँ आपका आंध्र प्रदेश में। जबकि इसी को दो हज़ार आठ में जब परिसीमन किया गया तो बदल दिया गया और इस समय अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या जो थी पश्चिम बंगाल में वो दस कर दी गई, जबकि आंध्र प्रदेश में सात कर दिया गया। तो इस तरह से यहाँ पर परिवर्तन किया गया। आगे हम लोग देखते हैं मित्रों, आगे है लोकसभा में अनुसूचित जातियों के लिए राज्य में सर्वाधिक आरक्षित सीटें कहाँ पर हैं? तो एसटी के लिए सबसे ज़्यादा आरक्षित सीटें जो हैं वह मध्य प्रदेश में हैं। मित्रों, यदि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और ज्ञानालय पर यदि आप पहली बार विजिट किए हैं तो प्लीज़ ज्ञानालय चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और हाँ, यदि जो हम पढ़ा रहे हैं इसको पीडीएफ के फॉर्म में अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं या इसके पहले जितना भी हमने पढ़ाया पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो ज्ञानालय के टेलीग्राम ग्रुप से आप जुड़ें और वहाँ से आसानी से इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। आगे हम लोग देखते हैं, लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय से सदस्य मनोनीत करने की शक्ति किसे है? तो राष्ट्रपति महोदय को है। राज्य विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदायों के लिए प्रतिनिधित्व का प्रावधान जो किया गया किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? तो वह अनुच्छेद 333 के तहत किया गया है। नेक्स्ट है, आंग्ल भारतीय समुदाय से नामित कर सकता है यदि वह इस राय का है कि लोकसभा में इस समुदाय का प्रतिनिधित्व पर्याप्त नहीं है तो कितने का दो सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं, जबकि वर्तमान में इस पद को समाप्त कर दिया गया है। अंग्रेजों का हमारे यहाँ क्या काम है? सही बात है भाई, हमारे यहाँ पॉपुलेशन वैसे ही इतना पर्याप्त है तो हम अंग्रेजों को क्यों दें। राज्यों से निर्वाचित होने वाले लोकसभा में इस समुदाय का पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है तो दो सदस्यों को किया जा सकता है। राज्यों से निर्वाचित होने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या में वृद्धि करने से संबंधित है तो वह सातवां है और इकतीसवां है, जहां पर लोकसभा में सदस्यों की संख्या में वृद्धि किया गया। लोकसभा को कार्यकाल पूरा होने से पहले भंग किया जा सकता है, कैसे? तो प्रधानमंत्री महोदय की सिफारिश हो राष्ट्रपति से तो लोकसभा को भंग किया जा सकता है। लोकसभा के एक वर्ष में कम से कम कितने सत्र बुलाए जा सकते हैं? तो कम से कम दो सत्र बुलाए जाते हैं। लोकसभा और राज्यसभा में गणपूर्ति कितनी होती है? तो जो इतने भी जनसंख्या वहाँ पे है, सॉरी जितने भी सदस्यों की संख्या है, उस संख्या का एक बटा दस सदस्य अगर वहाँ पे पहुँचे हुए हैं तो कार्यवाही चलेगी। लोकसभा में सदस्यों की जो अधिकतम संख्या निर्धारित की गई वह कितनी है? अधिकतम 550 है, लेकिन वर्तमान में जो संख्या है साथियों वो 545 ही है। संघीय क्षेत्रों को प्रतिनिधित्व प्राप्त है तो संसद के दोनों सदनों में ही। लोकसभा की बैठक समाप्त की जा सकती है स्थगन के द्वारा, सत्रावसान के द्वारा, विघटन के द्वारा। स्थगन के द्वारा जैसे एक दिन में दो बार कार्यवाही किया जाना हो तो बीच में अगर स्थगित किया गया तो स्थगन हो जाएगा। सत्रावसान अगर होता है तो एक बार जो सत्र जो चलाया जा रहा है और उसको स्थगित किया जा रहा है, तो अब दूसरा जब सत्र स्टार्ट होगा तभी होगा। यानी कि इसे शीतकालीन आप जानते हैं, शीतकालीन सत्र, बजट सत्र, तो इस तरह से मान लीजिए शीतकालीन सत्र अब समाप्त हो गया तो इसके बाद जो होगा दूसरा सत्र जब आएगा तब होगा। लेकिन स्थगन जो है तो स्थगित कर दिया गया सत्र, तो वह जो है आज भी स्टार्ट हो सकता है, कल हो सकता है। विघटन की बात की जाए तो उस जो सभा है, वह जो सभा है लोकसभा के जितने भी सदस्य हैं वो समस्त सदस्य जो होंगे क्या हो जाएंगे, विघटन के बाद रिटायर हो जाएंगे, नए सदस्य आएंगे तब से बैठक होगी। लोकसभा के सत्र का अवसान करने के लिए प्राधिकृत कौन है? तो राष्ट्रपति महोदय होते हैं सत्र अवसान करने के लिए। लोकसभा का कार्यकाल आपातकाल की घोषणा के दौरान एक बार में एक वर्ष तक के लिए बढ़ाया जा सकता है। लोकसभा व राज्यसभा में प्रतिनिधित्व जो है वो सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश का है। अब इसके अलावा जो है साथियों कुछ सीटें कुछ स्टेट विशेष की, उसको हम लोग आइए देख लेते हैं कि कहाँ पे ला जो सबसे पहले जो नंबर पर आते हैं, दूसरे नंबर पे आते हैं, तीसरे नंबर पर आते हैं राज्य जिनका प्रतिनिधित्व हो कौन कौन से हैं। तो उत्तर प्रदेश का साथियों 80 सीट के साथ पहला स्थान है, महाराष्ट्र का 48 सीट के साथ दूसरा स्थान है और पश्चिम बंगाल का 42 सीट के साथ तीसरा स्थान है। लोकसभा में राजस्थान का अगर स्थान देखते हैं आप सीटों का तो वह 25 है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश का अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर 25 है, लेकिन अगर आप तेलंगाना की बात करते हैं तो तेलंगाना की 17 है साथियों। तमिलनाडु की बात करेंगे तो उनतालीस है, महाराष्ट्र आपने देख लिया, छत्तीसगढ़ की बात करते हैं तो यहाँ पर 11 सीटें हैं। जब तेलंगाना आंध्र प्रदेश का भाग था तो वहाँ पर कुल सीटों की संख्या 42 थी साथियों, लेकिन पृथक होने के बाद आंध्र प्रदेश में 25 सीटें आ गई और लोकसभा में जो है तेलंगाना का जो सीट हुआ वो 17 हुआ। लोकसभा के दो सदस्य निर्वाचित किए जाते हैं, वह त्रिपुरा से। राज्यों एवं संघ शासित क्षेत्रों के समूह की लोकसभा में केवल एक सीट है तो वह है चंडीगढ़, सिक्किम, मिजोरम। ठीक है, आगे हम लोग देखते हैं मित्रों, लोकसभा का पहला आम चुनाव जो हुआ था वह कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बावन में हुआ था। नौवीं लोकसभा कब भंग की गई थी? तो 13 मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे को किया गया था। भारत में बारहवीं लोकसभा के लिए निर्वाचन जो हुआ वह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को हुआ था। इसके बाद हम लोग देखते हैं साथियों, नेक्स्ट लाइन है राजग राज राजग सरकार यानी कि राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन सरकार लोकसभा के नियम एक सौ चौरासी के अंतर्गत वाद विवाद नहीं कर, पसंद करती है। तो उसका कारण बता रहे हैं कि इस नियम में वाद विवाद के साथ साथ मतदान का भी प्रावधान किया गया है, इसी कारण से ऐसा नहीं करना चाहते हैं। तो इसमें आपका ए और आर दोनों सत्य है और सही व्याख्या भी है।
लोकसभा का नेता कौन होता है? तो लोकसभा में जो नेता होता है वह प्रधानमंत्री होता है। लोकसभा का सर्वाधिक बड़ा क्षेत्रफल के अनुसार से निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? तो लद्दाख है। भारत में लोकसभा का स्पीकर यानी कि अध्यक्ष कैसे किया जाता है नियुक्त? तो यह चयनित किया जाता है। जो चुने हुए सदस्य पहुंचते हैं उसमें इन्हीं सदस्यों के द्वारा चुना जाता है उस सदस्य को या अध्यक्ष को। लोकसभा के स्पीकर का निर्वाचन होता है लोकसभा के सदस्यों द्वारा। लोकसभा का अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? तो उपाध्यक्ष को सौंपता है, जैसे राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को देते हैं। लोकसभा के अध्यक्ष को हटाया जा सकता है लोकसभा के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प द्वारा। प्रोटेम स्पीकर का कर्तव्य क्या होता है? सदस्यों को शपथ दिलाना। एक यहाँ पर बात हम आपको समझाना चाहेंगे साथियों, एक प्रोटेम स्पीकर क्या होता है। जैसे नई जब लोकसभा हो या विधानसभा हो बनती है तो उस टाइम पे जब तक कि उसके ये अध्यक्ष नहीं नियुक्त किए गए होते हैं, जब तक कि अध्यक्ष का चुनाव नहीं हुआ होता है, तब तक के लिए एक व्यक्ति को अध्यक्षता करने के लिए चुन लिया जाता है और उस व्यक्ति को प्रोटेम स्पीकर कहा जाता है। जब वह व्यक्ति इन सदस्यों में से किसी एक सदस्य को अध्यक्ष और या उपाध्यक्ष का चुनाव करवा लेता है, अध्यक्ष का चुनाव ही आप कहें, अध्यक्ष जब चुन लिया जाता है तो वही अध्यक्ष जो होता है यह प्रोटेम स्पीकर की कुर्सी पर बैठता है और वह फिर अध्यक्षता करना प्रारंभ करता है और फिर यह प्रोटेम स्पीकर अपने आप स्वतः अपने चेयर पर आ जाते हैं। ठीक है, तो प्रोटेम स्पीकर आप ये कह सकते हैं कि एक अस्थायी व्यवस्था है अध्यक्षता करने की, ठीक है, या अस्थायी पद है किसका? अध्यक्ष का। लोकसभा अध्यक्ष या स्पीकर अपने कास्टिंग वोट का प्रयोग केवल करते हैं कब? तो वह जब बराबर वोट हो जाता है, मान लीजिए कि दो किसी भी मुद्दे पर वोटिंग हो रहा है और दोनों पक्षों में से बराबर बराबर वोटिंग हो जाता है, दोनों साइड में 10-10 हो जाता है, तो ऐसे में अब क्या होगा, इसका डिसीजन लेना उस स्पीकर के ऊपर होता है। आगे हम लोग देखते हैं। मित्रों, आपसे पुनः एक बार रिक्वेस्ट है कि यदि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ Gyanalay चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज्ञानालय के टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ें, वहां से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करें। संविधान का एक अनुच्छेद उपबंधित करता है कि मत बराबर होने की दशा में लोकसभा के अध्यक्ष का मत निर्णायक होगा और ऐसा प्रावधान किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो अनुच्छेद 100 में दिया गया है। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो जी बी मावलंकर थे।
प्रथम स्पीकर जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था, तो जीबी मावलंकर ही प्रथम अध्यक्ष थे और इन्हीं के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव ला दिया गया था। लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष मीरा कुमार हैं। यदि उपाध्यक्ष लोकसभा की अध्यक्षता कर रहे हों तो उन्हें एक अधिकार प्राप्त है कि वह मत बराबरी की अवस्था में मतदान कर सकते हैं, मतदान कर सकते हैं। प्रथम जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो पी ए संगमा थे, जो कि जनजाति से बिलोंग करते थे। लोकसभा सचिवालय प्रत्यक्ष रूप से इसकी देखरेख में कार्य करता है, तो लोकसभा अध्यक्ष के देखरेख में। लोकसभा चुनाव के मामले में सामान्य वर्ग के उम्मीदवारों तथा अनुसूचित जाति जनजाति के उम्मीदवारों द्वारा जमा की जाने वाली जमानत राशि क्रमशः कितनी है? तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा साथियों कि वर्ष 2011 में निर्वाचन आयोग द्वारा अगंभीर प्रत्याशियों की सदस्य संख्या को कम करने के लिए राशियों को बढ़ा दिया गया था, जिसमें लोकसभा के चुनाव अगर लड़ने हैं तो सामान्य वर्ग के लिए पच्चीस हज़ार रुपये, अनुसूचित जनजाति के लिए साढ़े बारह हज़ार रुपये कर दिया गया था। इसके अलावा राज्य विधानसभाओं में यह था सामान्य वर्ग के लिए दस हज़ार रुपये और अनुसूचित जाति जनजाति के लिए पाँच हज़ार रुपये कर दिया गया था। तो इस तरह से इसको देखते रहिएगा साथियों, ये बदलता भी रहता है, चेंज भी होता है, करंट से जोड़ करके हमेशा देख करके याद करिएगा। लोकसभा में किसी विधेयक पर आम बहस होती है तो द्वितीय वाचन में होता है। निम्न शक्तियां लोकसभा को राज्यसभा की तुलना में अधिक हैं प्राप्त, तो वो कौन सी अधिक शक्तियां प्राप्त हैं? जैसे धन विधेयक या वित्त विधेयक है तो केवल लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जाएगा। ऐसा विधेयक जो कि धन विधेयक हो या वित्त विधेयक है तो उस विधेयक को लोकसभा में ही पेश किया जाएगा, राज्यसभा में पहले नहीं पेश किया जाएगा। दूसरा है धन विधेयक के निरस्तीकरण अथवा संशोधन के संबंध में यदि कोई धन विधेयक है तो उसको राज्यसभा निरस्त नहीं कर सकती या राज्यसभा उसमें जबरन संशोधन नहीं करवा सकती। उसके ऊपर जो अधिकार है अधिकतम, तो वह एकाधिकार आप कह सकते हैं लोकसभा का है। आगे देखिएगा, मंत्रिपरिषद के उत्तरदायित्व के संबंध में यहाँ पर मंत्रिपरिषद जो उत्तरदायित्व होता है, मंत्रिपरिषद का उत्तरदायित्व लोकसभा के प्रति होता है, यानी कि लोकसभा के प्रति ही मंत्री जवाबदेह होता है, ना कि राज्यसभा के प्रति। ठीक है साथियों, तो इस तरह से हमें उम्मीद है कि आपको आज का लेक्चर ज़रूर पसंद आया होगा और वो समस्त टॉपिक क्लियर हुए होंगे जिनमें आपको डाउट थोड़ा बहुत रहा होगा। तो उम्मीद करते हैं साथियों ये आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। यदि ये वीडियो हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। पुनः हम आपसे कह रहे हैं, Gyanalay को अभी भी नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो एक बार सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाएं, बेल आइकन को भी दबाएं और इससे आपको जब हम दोबारा वीडियो डालेंगे तो आपको बहुत जल्द ही सूचना मिल जाएगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए साथियों नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।